तो दोस्तों चलिए आज हम आपको बताते हैं विवेक मुशरान के बारे में। आज हम इनके बारे में बात करेंगे। विवेक मुशरान को आपने देखा होगा उन्नीस सौ इक्यानवे में, यानी 1991 में आई फ़िल्म सौदागर में। इस फ़िल्म से देखिए उन्होंने अपने करियर की शुरुआत की थी। इसके अलावा उन्हें स्टार प्लस की देखिए फैंटेसी comedy सीरीज़ सोनपरी में भी आप लोगों ने देखा होगा, काफ़ी पहचान बनी थी उससे भी। तो चलिए बात करते हैं विवेक मुशरान की। आप लोगों को याद होगा इलू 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 इलू, ये गाना था एक, बहुत ज़्यादा फेमस हो गया था ये गाना उस समय सौदागर का, और इसमें मनीषा कोइराला और विवेक मुशरान दोनों ही थे और ये गाना भी इन्हीं दोनों पर फिल्माया गया था। इस फिल्म के बाद देखिए ये रात रातों रात स्टार बन गए थे। मनीषा कोइराला की भी ये पहली हिंदी फिल्म थी और वह भी हर तरफ छा गई थी। उन नाइन्टी वन में आई इस फिल्म के बाद विवेक मुशरान की ज़िंदगी में ऐसा भी वक्त आया जब उन्हें अक्षय कुमार से भी बड़ा एक्टर माना जाने लगा था। उनकी तुलना देखिए अक्षय कुमार की जो फिल्में हैं और जो अक्षय कुमार का सुपरहिट स्टारडम है उससे करने लगे थे लोग। लेकिन देखिए विवेक मुशरान का स्टारडम लंबे समय तक कायम नहीं रह पाया और वह फिल्मों और टीवी शोज़ में सपोर्टिंग किरदारों तक ही सिमट कर रह गए। विवेक मुशरान आजकल कहाँ हैं और क्या कर रहे हैं, चलिए इनके बारे में बताते हैं आप लोगों को। विवेक मुशरान का 9 अगस्त को बर्थडे होता है। फिल्म सौदागर में आ, आने के बाद देखिए विवेक मुशरान ने कुछ और फिल्में भी की थी, जिसमें से राम जाने, प्रेम दीवाने और बेवफा से वफा ऐसी फिल्में थीं जो आप लोगों ने देखी होंगी, क्योंकि ये फिल्में काफ़ी अच्छी थी। लेकिन विवेक मुशरान को इस बात का बहुत दुख है कि उन्हें bollywood भुना नहीं पाया और ना ही उन्हें अच्छे रोल ऑफर हुए। इस बारे में उन्होंने 2018 में हिंदुस्तान टाइम्स से बात की थी, तब उन्होंने बताया था कि मेरे अंदर काफ़ी कुछ है, लेकिन इंडस्ट्री ने मेरे बारे में अपनी अलग ही धारणा बना रखी थी, इसलिए मुझे ज़्यादा रोल ऑफर नहीं किए गए। विवेक मुशरान बताते हैं कि सौदागर में उन्हें देखने के बाद लोग उनकी इलू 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 वाली इमेज से ही चिपके रह गए थे। वो एक्टर को हमेशा इसी रोल में देखने के लिए तैयार रहते थे। चॉकलेटी चेहरे वाले इमेज इतनी ज़्यादा गहरी थी कि वह उस उनके साथ चिपकी रह गई और लोगों ने उन्हें फिर किसी और रोल में या और किसी तरह की एक्टिंग में स्वीकार नहीं किया। जब उनसे पूछा गया कि वह सिंगल क्यों हैं, तो उन्होंने बताया था मैंने शादी के बारे में नहीं सोचा था, ऐसा हो सकता है, लेकिन चीज़ें उस समय नहीं हुई जैसी मैंने उम्मीद की थी, इसलिए मुझे कोई पछतावा नहीं है। मैं लंबे समय से खुशमिजाज आदमी रहा हूँ और अब इस स्टेज पर भी मैं चाहूँगा कि एक पार्टनर हो। मेरे दोस्त जो शादीशुदा हैं उन्हें लगता है कि मैं इस धरती का सबसे लकी और खुशहाल इंसान हूँ।
विवेक ने यह भी कहा था कि शादी नहीं तो कम से कम उन्हें एक पार्टनर की ज़रूरत तो महसूस होती ही है। उन्हें लगता है कि उन्हें समय पर शादी कर लेनी चाहिए थी, लेकिन शादी न करने के बाद भी वह चाहते हैं कि उनका कोई ऐसा दोस्त हो जो गहराई से उनके हर अच्छे बुरे वक्त को और उनकी प्रॉब्लम्स को शेयर करे। इन्होंने कहा कि वो अपनी खुशी के लिए शादी करना चाहते हैं, लेकिन सामाजिक रीति रिवाजों के साथ करेंगे और किसी अच्छी लड़की से शादी करेंगे। विवेक मुशरान के बारे में बताते हैं आपको कि वह अभी तक एक्टिंग में सक्रिय हैं। 2018 में फिल्म वीरे दी वेडिंग में करीना कपूर के अंकल के रोल में विवेक मुशरान को आप लोगों ने देखा होगा। फिलहाल उनके पास देखिए इस समय कोई फिल्म नहीं है। विवेक मुशरान ओटीटी की दुनिया में काम कर रहे हैं। साल 2022 में आई web series my doctor Arora गुप्त रोग विशेषज्ञ में वह नजर आए थे। फरवरी में उसी साल विवेक मुशरान की एक और वेब सीरीज का शूट हुआ था, जो आप लोगों ने शायद अब तक देख ली होगी। फिल्मों में कामयाबी नहीं मिलने के बाद विवेक ने टीवी की दुनिया में कदम रख दिया था और विवेक का यह कदम काफ़ी सही साबित हुआ था, क्योंकि देखिए जो उन्हें शोहरत फिल्मों से नहीं मिली वो उन्हें टीवी से मिली। उन्होंने सोनपरी, भास्कर भारती, परवरिश, दिले नादान, निशा और अपने उसके कजिन्स जैसे सीरियल्स में काम किया। इसके अलावा देखिए वह तमाशा और पिंक जैसी फिल्मों में साइड रोल निभा चुके हैं। विवेक एंटरटेनमेंट जगत में अभी भी सक्रिय हैं और उनका लुक भी काफ़ी बदल गया है पहले से। तो देखिए विवेक मुशरान जो हैं अभी भी स्ट्रगल तो नहीं कर रहे हैं, लेकिन काम कर रहे हैं ओटीटी पर और टीवी पर। फिल्मों से उनका नाता थोड़ा कम हो गया है। ये थी विवेक मुशरान के बारे में जानकारी। आप लोगों को कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइएगा।
तो दोस्तों, वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को अगर आप लोग नए हैं तो। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में इसी तरह की और वीडियो और जानकारी ले।
तब तक के लिए आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार।